और कई लोग हमसे पूछ रहे हैं कि सर आजकल फेसबुक पर भी एक लड़की हमें Video Call कर रही है और उस Video Call में वो अपने आप को न्यूड कर देती है, यानी कि अपने कपड़े उतार कर साइड में रख देती है और फिर वो हमसे बातचीत कर रही है और हमें भी बोल रही है कि भाई आप भी ऐसा करके दिखाओ जैसे मैं कर रही हूँ। तो कहीं सर ये क्या चीज़ें हैं या फिर ये लड़की अपने कपड़े क्यों उतारती है, आज हम इसी पर बात करेंगे। 2023 में जो scam बड़ी तेज़ी के साथ फल फूल रहा है, आज कंप्लीटली इस Video में आपको इस scam के बारे में एक्सपोज करने वाला हूं, यानी कि खुलकर बताने वाला हूं कि आखिर ये क्या चल रहा है और आप इन सारी चीज़ों से कैसे अवेयर हो सकते हैं, साथ ही अपने परिवार के लोगों को, अपने दोस्तों को कैसे अवेयर कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel education for Bharat में और मैं हूं आपका दोस्त bk tiwari. जी हां, बात करते हैं फेसबुक से, क्योंकि ये पूरा फ्रॉड फेसबुक के माध्यम से या फिर फेसबुक से ही इसकी स्टार्टिंग होती है। चलिए समझते हैं इस पूरे scam के बारे में और फिर बात करते हैं कि आखिर इस scam में अगर हम भाई फंस गए हैं तो अपने आप को कैसे सेव करें, कैसे इन लोगों से बचाएं, क्योंकि इन लोगों ने तो सोच लिया है कि हमें किसी न किसी तरीके से बर्बाद किया जाए, लेकिन अब इन लोगों से हमें अपने आप को बचाना कैसे, भाई कैसे अपने आप को सेव करें, वो चीज़ इस Video में आपको जानने को मिलेगी। तो ये शुरुआत इस पूरे मामले की होती है फेसबुक से, क्योंकि आजकल लगभग लगभग सभी लोग फेसबुक चलाते हैं और फेसबुक के ऊपर हम अननोन पर्सन की जब कोई रिक्वेस्ट आती है, यानी कि फ्रेंडशिप रिक्वेस्ट जब हमें मिलती है किसी अननोन पर्सन की जिसे हम कभी मिले नहीं, कभी हमने उसको देखा नहीं, उसके बाद भी हम उसकी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर लेते हैं। और इसी चीज़ का सबसे ज़्यादा फ़ायदा ये लड़की उठा रही है जो आपको Video Call में अपने आप के कपड़े उतार कर दिखाती है। इनका जब आपके पास मैसेज आया और हमने गलती से मान लो इनको एक्सेप्ट कर लिया, यानी कि स्वीकार कर लिया, तो स्वीकार करते ही ये लोग हमें मैसेज करना स्टार्ट कर देंगे। अब ये मैसेज इसलिए करेंगे कि वो ये देखेंगे कि भाई ये आदमी लड़की के अंदर कितना इंटरेस्ट रखता है, कि ये लड़की से बात करने के लिए तैयार होता भी है या फिर नहीं। कई लोग तो ऐसे होते हैं कि इनके मैसेज का रिप्लाई करते ही नहीं है, तो फिर इन लोगों को दोबारा से ये मैसेज नहीं करेंगे। तो जो लोग इन्हें मैसेज का रिप्लाई दे देते हैं उन लोगों से फिर ये बात करते हैं, और बात करने में कोई ज़्यादा ऐसे वर्ड्स या ऐसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं किया जाता है नॉर्मली कि हाँ आप दोस्ती करोगे, आप मुझसे Video Call पर बात करना चाहते हो, ठीक है। और ये बात जब चैटिंग के ऊपर जब किसी व्यक्ति से होती है तो अब उसे तो पता है नहीं कि ये क्या चाल है या फिर ये लड़की ऐसा क्यों बोल रही है।
और साहब वो उसे कहेगा ठीक है चल बात करते हैं Video Call पे, और उसमें Video Call के लिए वो उसे नंबर दे देता है। और जैसे ही इन लोगों को नंबर मिलता है, ये लड़की तुरंत से उस पर Video Call लगा देती है। अब Video Call जब आता है, जब क्या कुछ होता है वो समझते हैं। देखिए, जब आपने मान लो आपके मोबाइल नंबर इनको दे दिए, इसके ऊपर एक whatsapp video call आएगा। ये लोग आपके डायरेक्ट Video Call को कभी नहीं करते हैं, क्योंकि इन्हें इस चीज़ का बहुत अच्छे से पता है कि डायरेक्ट Video Call कर दिया तो वो आपके जो अपन कॉल डिटेल निकलवाते हैं तो उसमें उसकी हिस्ट्री आ जाएगी। इसलिए ये सिर्फ और सिर्फ ये सारी चीज़ें जो करते हैं ये व्हाट्सएप पर ही होती है, क्योंकि व्हाट्सएप की जो हिस्ट्री है वो नहीं निकलती है, ठीक है। तो इसलिए ये आपको व्हाट्सएप पर Video Call जब करेंगे तो आप उस Video Call को जैसे ही एक्सेप्ट करोगे, यानी कि उसको उठाओगे, उठाते ही आप देखोगे कि वहां पर कोई वॉइस नहीं आएगी, वहां पर ये लोग ना आपसे कोई बात करेंगे, सिर्फ आपके सामने ऐसा लगेगा कि एक कोई Video चलाकर रख दिया हो, यानी कि आपके मोबाइल के कैमरे के सामने कोई Video चल रहा हो, ऐसा दिखाई देता है। लेकिन क्या होता है कि बिना जानकारी के, और जहां तक मैं बात करूं यंग ब्लड जो लोग हैं, युवा लोग हैं, वो ये सोचते हैं कि यहां पर ये लड़की है ना, खुद कपड़े उतार कर या फिर ये सारी एक्टिविटी करके जो हरकत कैमरे में आपने देखी है या फिर आपके मोबाइल पर जब वो चलता है Video उसमें देखी होगी, उस हरकत को देखकर ऐसा लगता है उस आदमी को कि यार ये सारी चीजें बिल्कुल रियल में हो रही है। जबकि मैं कई Video के माध्यम से आपको बता चुका हूं कि यहां पर कोई हरकत रियल में नहीं होती है, ये एक पोर्न क्लिप है। अरे भाई, जो पोर्न क्लिप आप किसी के व्यक्ति के माध्यम से Video Call पर देख रहे हो, वो पोर्न क्लिप आप सीधा ही जाके किसी पोर्न साइट पे भी देख सकते हो। तो यानी कि उस क्लिप को देखने के लिए आप इतने उतावले हो रहे हो या फिर आप उस मामले में फंस रहे हो, क्योंकि ये लोग आपको आगे जाके Blackmail करेंगे, आपको परेशान करेंगे। इससे अच्छा है कि आप इन पोर्न साइट पे जाकर इस तरीके की Video देख सकते हो। लेकिन चलो ठीक है, आपको नहीं पता था और आपने वो Video देख लिया। अब उसमें क्या है कि दो गलतियां करते हैं हम लोग। एक गलती तो ये होती है कि हम भी उनकी तरह ही अपने कपड़े उतार कर दिखा देते हैं या फिर उनको देखकर बहुत ज़्यादा रोमांटिक हो जाते हैं, और रोमांटिक होने की वजह से हम कुछ ऐसी एक्टिविटी कर देते हैं जो एक्टिविटी काफ़ी शर्मिंदगी लायक होती है। क्योंकि इस पूरे मामले में जब आपने देखा होगा कि वही व्यक्ति ज़्यादा परेशान होता है जो इस तरीके की एक्टिविटी कर देता है, उसका कोई Video या फुटेज कैप्चर हो जाता है। अदरवाइज कई लोग ऐसे हैं जिनका फेस के सामने वो चलता है और फेस को वो देखते ही आ, मतलब उनका रिकॉर्ड तो होना स्टार्ट हो जाता है, लेकिन वो लोग देखते हैं कि यार मेरी गलती क्या है इसमें, भाई उसने ये दिखाया, मैं देख रहा था, उसको तुरंत मैंने काट दिया। और उसी चीज़ को लेकर वो फिर उनको Blackmail भी करते हैं, उन लोगों के पास भेजते हैं तुम ऐसे ऐसे Video देखते हो, तुम्हारे परिवार के लोगों के पास भेज रहा हूँ, तुम्हारे पापा के पास, तुम्हारी मम्मी के पास भेज रहा हूँ। तो वो लोग कह देते हैं सीधा सीधा कि ठीक है भेज दे भाई, अरे तूने फोन किया है इसमें तू भेज देगा, मेरा क्या होगा, कुछ नहीं होगा।
तो ये लोग उस आदमी की हरेसमेंट कई तरीके से करते हैं। ऐसे वीडियो कैप्चर कर लेंगे और उस वीडियो कैप्चर करने के बाद उसको कई तरीके से हरेसमेंट करेंगे, जिसमें आपके फेसबुक फ्रेंड को भेज देंगे, है ना। उसके अलावा आपके फैमिली के लोग जो आपकी फेसबुक पर पहले से ही ऐड हैं या आपने कहीं उनके बारे में लिख रखा है, उन लोगों की ये प्रोफाइल निकाल लेंगे कि भाई हमने ये तुम्हारी फ्रेंड लिस्ट से इन इन लोगों को निकाल लिया है, इन इन लोगों को ये वीडियो हम भेजने वाले हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पर वायरल कर देंगे। जब ये लड़की सब तरीके से फेल हो जाती है, कुछ नहीं आप निकाल के देते हो इस लड़की को, तो ये फेल हो जाती है पूर्णतः। तो ये क्या करती है कि आपको यहां से ब्लॉक करके बंद हो जाती है, आपको मैसेज करना, आपको कोई मैसेज नहीं करेगी और गायब हो जाएगी। और फिर आपके पास एक बनावटी ढंग से एक कहानी बनाई जाएगी और कहानी बनाकर उसमें एक किरदार निभाएगा एक व्यक्ति, वो अपने आप को Cyber Crime का अधिकारी बताएगा। वो अधिकारी कोई नाम बताएगा, अगर आप वो नाम कहीं ढूंढोगे, जैसे गूगल पर जाकर सर्च करोगे तो आपको लगेगा कि हाँ भाई इस तरीके का एक आईपीएस अधिकारी है, इस तरीके का एक Cyber Crime का एक अधिकारी है। लेकिन सच्चाई क्या है इसमें? सच्चाई यह है कि यहां पर कोई भी जो Cyber Crime अधिकारी का नाम ये बता रहे हैं या किसी आईपीएस अधिकारी का नाम बता रहे हैं, ये गूगल पर इन लोगों ने पहले से देख रखा है। जैसे मोस्टली नाम लिया जाता है कि राकेश अस्थाना बात करें, अब राकेश अस्थाना रियल में एक पुलिस के एक अधिकारी हैं और वो दिल्ली में कार्यरत हैं, इसलिए सभी लोग जानते हैं राकेश अस्थाना जी को। और राकेश अस्थाना जी के नाम का दुरुपयोग ये लोग कर देते हैं, क्योंकि इन लोगों के पास जो सिम कार्ड है, ये लोग जो आपको पेमेंट डालने के लिए जो अकाउंट दे रहे हैं, ये अकाउंट दोनों ही चीजें ये इनकी फर्जी है। फर्जी का मतलब कि इन लोगों ने किसी गरीब आदमी को पैसों का लोभ लालच देके इन्होंने उससे फर्जी तरीके से ले रखा है और उसका ये दुरुपयोग कर रहे हैं। उस सिम से आपको फ़ोन कर रहे हैं, आपके साथ Cyber Crime कर रहे हैं। और आप जब Cyber Crime से पीड़ित हो जाते हैं, आपके साथ फ्रॉड होता है, तो वो ठगी का जो पैसा है आप डर कर इन लोगों को देते हैं, वो ऐसे अकाउंट में ये डलवा लेते हैं। और जिस मालिक है, जैसे मान लीजिए उस अकाउंट का, उसको ये जैसे मान लो आपने दस हज़ार डलाए तो उसमें हज़ार दो हज़ार रुपये उसको दे देते हैं। तो यानी कि ये इस पूरे मतलब मामले की रियलिटी है। और जो Cyber Crime का अधिकारी है वो आपको, जैसे मैंने बताया कि वो दुरुपयोग होता है, उसमें नाम का यूज किया जाता है। और आप लोगों के पास जब कॉल ये लोग करते हैं तो आपको तेज तेज आवाज में ये बोलते हैं, कुछ भी बोलते हैं यार। मैंने कई सारे ऐसे स्कैमर से बात की है कि वो लोग, उनको पता ही नहीं है रियलिटी का कि वो कानून क्या होता है, आपने कोई गुनाह किया है नहीं किया है, आपके ऊपर क्या क्या ऑफेंस लागू है। आपको एक बड़े मज़ेदार बात बताता हूं। अभी रिसेंटली मेरे एक व्यूवर्स के साथ ये scam हुआ और उस व्यूवर्स को इन्होंने फ़ोन किया कि मैं Ram pandey आईपीएस अधिकारी दिल्ली से बात कर रहा हूं। तो उसने कहा हाँ जी बताइए। अब खुदा न खास्ता जो व्यूवर्स है वो एक एलएलबी का स्टूडेंट है, उसकी फाइनल ईयर की एलएलबी है और वो लगभग चार से पाँच महीने अभी कोर्ट में भी जा रहा है। तो यानी कि उसको ये सारी चीज़ों के बारे में पता है, कानून का थोड़ा बहुत उसको नॉलेज है और बाकी उसने पढ़ाई की है।
तो वो फोन करके कह रहा है कि भाई आपने ये शर्मनाक जो घटना की, आपने एक लड़की को ऐसे ऐसे ए, मतलब कुछ दिखाया है, आपने कोई प्राइवेट चीज़ें दिखाई है जो आपको एक पब्लिक में शेयर नहीं करनी चाहिए थी। तो उसने ठीक है इन लोगों को कह दिया कि हाँ जी मेरी ये गलती है, मुझे इस चीज़ की जानकारी नहीं थी, वो वहाँ से ऐसा चल रहा था तो मेरे से गलती हो गई और मैंने ये चीज़ कर दी। ठीक है सर, इसके लिए मैं गलती मांगता हूँ, आगे से भविष्य में ऐसी कोई चीज़ें नहीं होगी। तो ये लोग उसे क्या कहने लगे कि तुम्हारे ऊपर मुकदमा दर्ज होगा। तो उसने कहा सर मुकदमा कैसे दर्ज हो सकता है, भाई मैंने उनको दिखाया तो उन्होंने मुझे दिखाया ना, और उन्होंने मेरा तो ऑलरेडी वीडियो रिकॉर्ड किया है, तो जो क्राइम है उन लोगों ने किया है, वो लोग मुझे Blackmail कर रहे हैं, पैसे की डिमांड कर रहे हैं मेरे साथ, और आप इन्वेस्टिगेशन अधिकारी कॉल करके मुझसे ही धमका रहे हो, यानी मुझे ही धमका रहे हो आप। जहां तक कि आप इस पूरे मामले को अगर सही से अगर जांच करोगे, वो लोग मुझे Blackmail कर रहे हैं, वो ब्लैकमेलिंग का ऑफेंस कर रहे हैं और आप मुझे धमका रहे हो। तो उसने कहा नहीं नहीं, तुमने जो उसके सामने किया वो बहुत शर्मनाक है और इसके लिए आपको सजा मिलेगी, तुम्हारे खिलाफ तीन सौ छिहत्तर में मुकदमा दर्ज हो गया है, तुम्हारे ऊपर एफआईआर हो गई है तीन सौ छिहत्तर में। अब जैसे ये बात उस एलएलबी के स्टूडेंट को सुनी, मतलब उसने जब ये बात को सुना तो उसे लगा कि यार ये तो बिल्कुल ही बेवकूफ है, एक आईपीएस लेवल का या आईपीएस जैसी उच्च पद का अधिकारी इस तरीके की बातें कर रहा है। तो फिर उसे मामले को समझने में उसे देरी नहीं लगी और वो तुरंत इस पूरी मामले को या इस घटना को भांप गया कि यार ये कोई ना कोई फ्रॉड है। फिर उसने साफ कह दिया कि ठीक है भाई, तू आईपीएस अधिकारी है, तू मेरे खिलाफ तीन सौ छिहत्तर मुकदमा दर्ज कर ले और इसमें जांच कर ले, मुझे गिरफ्तार कर लेना। और साइबर क्रिमिनल जो है वो आईपीएस बनकर उसे धमकी देने लगा, देखिए बीस मिनट में मैं आपके घर पुलिस भेजता हूं और बीस मिनट में मैं आपके राजस्थान पुलिस को फोन करता हूं या दिल्ली पुलिस को फोन करता हूं, वो तुम्हें जाके और घर से पकड़ के ले आएगी। अब देखिए कि ये सारी चीजें है ना, आप लोगों के साथ जब ये लोग करते हैं तो आप लोगों को ऐसा लगता है, कहीं ना कहीं तो आपको लगता है कि यार बीस मिनट का नाम ले रहा है, हो सकता है आधे घंटे में वो आपके घर तो नहीं आ जाएगा। जबकि सच्चाई अगर मैं इसको इस तरीके से देखा जाए तो वो आपको सिर्फ एक धमकी दे रहा है। धमकी इसलिए दे रहा है कि हो सकता है आप डर कर उसे पैसा दे दो। जैसे ही वो बोले कि बीस मिनट में तुम्हारे घर पुलिस भेजता हूं, फिर कई लोग ऐसे भी होते हैं ना जो कहते हैं सर प्लीज बीस मिनट मत भेजिए सर, मैं चलो ठीक है मैं डाल रहा हूं, अब तक मैं नहीं डाल रहा था अब डाल रहा हूं, कितने डालने हैं ये बताओ। तो यानी कि इस तरीके से लोगों के साथ ये मूर्खतापूर्ण एक scam किया जाता है और लोग इसमें कुछ भी नहीं समझ पाते हैं। चलो कोई बात नहीं अगर नहीं समझ पा रहे हैं, लेकिन आज इस Video को देखने के बाद शायद आप समझ पाएंगे कि ये सारा एक फ्रॉड है और फेसबुक के माध्यम से हो रहा है। ये दो हज़ार तेईस का एक लेटेस्ट ट्रेंड है।
इस तरीके से लोगों को वीडियो कॉल करना, उसको Blackmail करना, उनको डराना, धमकाना और फिर उनसे पैसा लेना। तो जो लोग मुझे लगातार जो मेल कर रहे थे, जो लगातार व्हाट्सएप पर भी मैसेज कर रहे थे और ये जानना चाह रहे थे कि आखिर ये क्या है, तो इस Video में आप समझ गए होंगे कि ये एक तरीके का scam है। साइबर क्रिमिनल आपके साथ ये एक लड़की की आड़ में या फिर एक लड़की बनाकर आपके सामने प्रेजेंटेशन देता है, अपने आप को एक लड़की बताता है और फिर आपको एक न्यूड वीडियो कॉल का आपका एक फुटेज कैप्चर करके, या मतलब ये कह सकते हैं कि आपका एक ऐसा Video जो एक प्राइवेट Video है उसे फिर सोशल मीडिया के भिन्न-भिन्न जैसे प्लेटफॉर्म फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, व्हाट्सअप ऐसे प्लेटफॉर्म पर आपके Video को अपलोड कर कर आपको डरा कर आपसे ठगी करने की फिराक में या फिर ठगी करने की चालाकी में रहता है। तो दोस्तों, अगर आप भी इस तरीके के अगर फ्रॉड में फंसे हैं या फिर अगर आपके साथ ये फ्रॉड हो रहा है तो आपको कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो आपको समझना है कि सबसे पहले कि आपके पास जो वीडियो कॉल आया उसमें जो लड़की आपके सामने एक प्राइवेट Video चलाकर आपको दिखा रही है या फिर वो जो पॉर्न क्लिप आपको दिखा रही है, तो आपको ये समझना है कि ये जो पॉर्न क्लिप दिखा रही है आपकी मर्जी के बगैर, तो इसमें कहीं ना कहीं ऑफेंस तो वहाँ पर उन लोगों के द्वारा क्रिएट किया जा रहा है। तो यानी कि आपसे पहले इसमें एक्यूज वो लोग हैं। इसके अलावा दूसरा एक बड़ा मुख्य कारण यह है कि अगर वो लोग अगर आपसे इसको सोशल मीडिया पर वायरल करने की अगर धमकी देते हैं तो यहाँ पर आप बहुत आसानी से समझ सकते हैं कि ये एक ब्लैकमेलिंग का एक ऑफेंस है जो आईपीसी सेक्शन 382 के अंडर आता है। इसमें 12 साल तक की मैक्सिमम सज़ा का प्रावधान है। तो इसलिए आप समझ सकते हैं कि इसमें एक्यूज कौन है, यानी कि एक्यूज अगर वो है तो फिर आपको किसी तरीके की घबराने की या फिर चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा अगर आपके पास Cyber Crime के किसी ऑफिसर का फ़ोन आता है और आपने आपको एक अधिकारी बता रहा है, तो सबसे पहले ये समझिए कि आपके पास इन्वेस्टिगेशन एजेंसी या इन्वेस्टिगेशन का कोई भी अधिकारी इस तरीके से फ़ोन नहीं करेगा। वो आपको किसी भी व्यक्ति को देने के लिए पैसे नहीं कहेगा, यानी कि पैसा देने के लिए वो किसी व्यक्ति को नहीं कहेगा। अदरवाइज आपको वो लोग कभी भी सोशल मीडिया पर Video अपलोड करने की बात नहीं करेंगे, क्योंकि पुलिस का काम यह है कि हम जब किसी परेशानी में हैं या फिर हमारे साथ कोई अगर गलत एक्टिविटी हो रही है, उससे हमें राहत दिलाना है, हमारा बचाव करना, ना कि हमें फंसाना है। तो आप समझ सकते हैं अगर ये सारी चीज़ें अगर आप इसके विपरीत हो रही है और आपके साथ हो रही है तो आप समझ सकते हैं कि ये एक scam का पार्ट है और हमें इन लोगों से अपने आप को सुरक्षित करना है। तो ऐसे में इन लोगों की कोई भी अगर हमारे सामने डिमांड है उसको बिल्कुल भी पूरा नहीं करना है। मेनली अगर इसमें डिमांड पूरा नहीं करते हैं तो आप पूर्ण रूप से इस पूरे scam से वैसे ही बाहर निकल जाते हैं। तो आप इस Video को देखकर आज काफ़ी कुछ समझे होंगे इस scam के बारे में, और अगर आप फंसे हुए हैं तो इन सारी चीज़ों को आप प्रैक्टिकली में यूज करके इन scam से अपने आप को सुरक्षित कर सकते हैं। दोस्तों ये Video आपको कैसा लगा या फिर ये जानकारी आपको कैसी लगी, इस Video के कमेंट सेक्शन में एक कमेंट कर कर ज़रूर बताना। और अगर पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल को देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट Video में नए किसी टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।